हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel become flashing expert में। आज की इस छोटी सी video में आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आपके भी पास कोई सैमसंग का फ़ोन है और उसमें पैटर्न लॉक लगा हुआ है और आप उसका पैटर्न लॉक कैसे तोड़ना ये भी जानते हैं, लेकिन डर रहे हैं कि कहीं पैटर्न लॉक तोड़ने के बाद F R P lock ना लग जाए या फिर यूं कहें गूगल वाला लॉक ना लग जाए, तो हम कैसे पता कर लें पैटर्न लॉक को तोड़े बिना, ठीक है, बिना पैटर्न लॉक को तोड़े ही पता कैसे कर ले पहले ही कि इस फोन में गूगल वाला लॉक लगेगा या नहीं लगेगा। ठीक है, एकदम क्लियर बताऊंगा दोस्तों स्टेप बाय स्टेप तरीके से। जैसा कि आप मेरे पास देख पा रहे होंगे, ये मेरे पास है एक फ़ोन सैमसंग का, सैमसंग गैलेक्सी ए टेन। तो इस फोन में पैटर्न लॉक तो लगा हुआ है, ये मैं देख पा रहा हूँ और आप भी देख पा रहे होंगे, लेकिन इस फोन में गूगल वाला लॉक लगा है या नहीं, इसको कैसे कंफर्म करेंगे। अगर आपको फॉर्मेट कर देते हैं या फिर हार्ड रीसेट कर देते हैं तो आपसे गूगल वाली आईडी मांगने लगता है और आपको पता नहीं होती और फिर से बहुत सारी मशक्क़त करनी पड़ती है, उसके बाद ही आपका फ़ोन खुलता है। तो दोस्तों क्या तरीका है, कैसे आप बहुत ही ईजिली पता कर पाएंगे कि आपके सैमसंग के फ़ोन में जब आप हार्ड रीसेट कर देंगे तो गूगल वाला लॉक लगेगा या नहीं, सारा कुछ बताऊंगा, चलिए बताता हूँ। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, ये देखिए मेरे पास ये फ़ोन है, मैं पैटर्न को ड्रॉ कर रहा हूँ, यहाँ पर ट्राई अगेन दिखा रहा है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको एक डेटा केबल लेना है। डेटा केबल थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए और आपको इसको लैपटॉप की मदद से करना है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा लैपटॉप की मदद से। तो मैं इसको डाटा केबल को यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूँ और ध्यान से देखेंगे तो ये डाटा केबल है। अब आपको क्या करना, ध्यान से देखिएगा, आपने चार्जर को इंसर्ट करा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये ये देख लीजिए, मैं आपको उसकी फ्लैश लाइट जलाता हूँ। Power button and volume down button को कुछ इस तरीके से दबा कर रखना है, ठीक है, इस तरीके से दबा कर रखना है और आपका फ़ोन स्विच ऑफ हो जाएगा। देख लीजिए आपका फ़ोन स्विच ऑफ हो गया। आपसे पैटर्न लॉक नहीं मांगेगा कि आप अपना पैटर्न डाल डालो तभी मैं स्विच ऑफ होऊंगा या फिर बंद होऊंगा, ऐसा कुछ भी प्रोसेस नहीं है। तो ये तरीका है सैमसंग के फ़ोन को डायरेक्टली स्विच ऑफ करने का, बहुत ही सीमलेस तरीका है। तो ये फोर्सफुली नहीं होगा, ये बहुत ही ईजिली हो जाता है। तो जब आपका फ़ोन इस सिचुएशन में आ जाए तो एक बार डाटा केबल को निकालना है, ठीक है, डाटा केबल को निकालना है। और अब यहाँ पे देखिएगा, ये है वॉल्यूम अप और ये है वॉल्यूम डाउन। तो आपको वॉल्यूम अप और डाउन को इस तरीके से दबाना है दोनों को, और डाटा केबल को कनेक्ट कर देना। ध्यान रहे लैपटॉप से कनेक्ट होना चाहिए।
इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, ऑप्शन आने के बाद आपको क्या करना होगा, ध्यान से देखिएगा। ये बोला volume up continue, volume down cancel. तो हम वॉल्यूम अप बटन को जैसे ही प्रेस करेंगे ये फोन आपका चला जाएगा रिकवर सॉरी डाउनलोड मोड पे। सैमसंग के जो भी फ़ोन होते हैं वो डाउनलोड मोड पे जाते हैं। ठीक है, तो इस डाउनलोड मोड में हम फ्लैशिंग कर सकते हैं, unlocking कर सकते हैं। तो इसी मेथड से हम बहुत सारी चीज़ें पता कर सकते हैं। अगर आप एक टेक्नीशियन हैं या फिर आप सॉफ्टवेयर का काम करते हैं तो आपको बहुत ही बेहतर तरीके से पता होगा। ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मैं डाउनलोड मोड में फ़ोन को ले आया हूँ और अब आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर एक ऑप्शन लिखा हुआ ओ ई एम लॉक, ठीक है, ऑन है, लेकिन यहाँ पे एक और ऑप्शन है F R P lock off है। ध्यान से देखिएगा, ठीक है, आपको दिख रहा होगा F R P lock off है। अगर यहाँ पे F R P ऑन दिखाता है, ठीक है, और आपके फ़ोन में लॉक लगा हुआ है, तब तो आप पैटर्न लॉक मत तोड़िए, क्योंकि आपके फ़ोन में गूगल वाला लॉक लग जाएगा हंड्रेड परसेंट। लेकिन अगर यहाँ पर जो लिखा हुआ रहा F R P lock off, इस फ़ोन में पैटर्न लॉक तोड़ने के बाद गूगल वाली आईडी नहीं लगेगी। ठीक है दोस्तों, तो ये तरीका है और इस तरीके से आप अपने सैमसंग के किसी भी फ़ोन का पता कर सकते हैं कि आपके फ़ोन में लॉक लगेगा या नहीं लगेगा इस मेथड से। ठीक है, और यहाँ पर अगर आपको थोड़ा सा ध्यान से दिखाऊं तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, जैसा कि ये कैरियर आईडी, ये फ़ोन इंडिया के लिए बना है तो I N S लिखा हुआ आ रहा है, और इसमें बिट बाइनरी जो होती है, ये बिट बाइनरी क्या होती है ये सॉफ्टवेयर वाले भाइयों को पता होगा। यहाँ पे देखिए S one sorry S eight K eight B eight, तो ये बी से बाइनरी होती है, एस से भी बाइनरी होती है, के से भी बाइनरी होती है, और यू से you eight you six इस तरीके से बाइनरी होती है। तो आप यहाँ से बाइनरी भी पता कर सकते हैं। ठीक है, तो होपफुल ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अब इसको हटाने के लिए क्या करना होगा, ध्यान से यहीं पर लिखा भी है आराम से, वॉल्यूम डाउन प्लस पावर की सात सेकंड तक, power button and volume down की, इस तरीके से सात सेकंड तक दबा कर रखेंगे और ये फिर से उसी कंडीशन में आ जाएगा। देख लीजिए अभी आपका फ़ोन खुलेगा। ये देखिए मेरे पास सैमसंग का सैमसंग ए टेन है। ठीक है, सैमसंग के ए टेन में इस तरीके से मैंने चेक करके आपको लाइव दिखाया। आप सैमसंग के किसी भी फ़ोन में चेक कर सकते हैं।
एक बात और छोटी सी कि अगर आपके पास सैमसंग के वो फ़ोन है जिसमें यहाँ पे होम बटन होता है, तो आपको क्या करना होगा ना, डाटा केबल को कनेक्ट करके यहाँ पर और यहाँ पर क्लिक करके एक बार रिकवरी मेनू भी लेके जाने के लिए तो ज़रूरत पड़ती है, लेकिन उसके लिए नहीं, आपको सिंपली डाटा केबल को इंसर्ट करेंगे या फिर।
So thanks thanks for watching this video.